So hello guys, welcome to this video, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत जाला मज़ेतार और important होने वाला है, जिए कि मैंने recently मेरे Instagram account चुप पर एक story डाली थी, जिसमें मैंने आप लोगों को बोला था कि आपके जो भी Facebook ads के related questions हों भी आप मुझसे पूछो और मैं उसमें से कुछ questions पिक करके आप लोगों को उसका answer दुना, finally मैंने उसमें से top 8 questions चूज़ करके रखे वे हैं और जो भी वो questions है उनके मैं यहाँ पर answer देने वाला हूँ स्टार्ट करते हैं हमारे question no.1 के साथ में और question no.1 हमारा यश्वर्मा की site से जो की बोलते है कि अचानक से CPP डबल हो जाए या results खराब आने लगे तो क्या करे in few days after testing तो सबसे पहले तो कैसा होता है कभी-कभी Facebook ads के अंदर क्या होता है कि आपका कोई product चल रहा है और एकदम से उसका result थोड़ा सा down आ जाता है तो आपको उसको उस दिन एकदम से बंद नहीं करना है हमेशा आपको data को judge करना है past three days के basis पे past three days का जो भी average है उसके according decide कि जाएगा कि past three days के average भी खड़ाब हो गया और सब कुछ खड़ाब हो गया तो यहाँ पर एक ही चीज बचती है और वो है आपको नए creative market के अंदर लाने पड़ेंगे जो भी आपका product है उसके आप नए creative ready कीजिए और उस नए creative market के अंदर आपके उस product के साथ में छोड़ दीजिए तो बहुत ज्यादा chances बढ़ जाते हैं कि आपका product वाफस से चलने लगे नाव question number two is हमात सिद्धी की से हमारा question आया है भाई one more question single interest targeting better work करती है या testing में या interest stacking मतलब बेसिकली कहना चाहते है कि single interest हमारे access के अंदर हम डाले या फिर interest को stack करके मतलब single interest मतलब सिरीव एक ही interest डाले या आपको decision होता है वो product के according भी लेना पड़ता है जैसे मैं आपको example देता हूँ जब कोई भी कोई भी मैं normally product को test कर रहा हूँ तो maximum of the products में लेकिसे 100 products में test करने जा रहा हूँ तो उसमें 80-90 products तो ऐसे होते हैं जिसमें मैं singally interest जा लोगा उसके जित्ते भी access में create करने वाला तो basically तब मैंने client के लिए काम किया था तो उसके अंदर क्या था उनका product था वो herb related था herbals और जो ayurveda नीच उती है उसके related था उसमें वह बालों का oil बेच रहे थे ठीक है तो उसमें कैसा हिंता मैंने उनके लिए काम किया तो पहले basically मैंने मेरा single interest tracking का काम होता है मैंने वह इसके अंदर लगाया लेकि 3-4 दिन तक देखा तो उसमें बिल्कुल भी results नहीं आ रहे थे फिर मैंने सूचा कि इसके इंदर किया कह जा तो मैंने क्या किया जो भी hair जैसे म कुछ नाम था और उसके अंदर मैंने आयूर्वेदा something नाम से एक interest आता है इसके अंदर आयूर्वेदा कामा या something ऐसे कुछ नाम से तो वह भी interest मैंने उसके अंदर stack कर देखा तो basically मैंने ऐसा किया था कि हर एक adset के अंदर let's say वहाँ पर एक herb अपना यह है hair products का कोई care का interest है इसमें तो basically product की according आपको decide करना पड़ेंगा अब यहाँ पर क्या हुआ इनका product थोड़ा सा of course hair related था hair care की related product था इनका but यह product आयूर्वेदा निश्का था क्योंकि of course इसमें chemicals रेगरा वाले हमारे hair care की products साथ है इनका आयूर्वेदा था तो इसलिए उसके सी मुझे stacking करनी पड लेकिन starting में हमेशा मैं recommend मैं खुदी यह चीज करता हूँ कि मैं starting में हमेशा single interest stack करता हूँ कि अगर से आपको एक बड़ा audience size महला single interest मिल जाता है तो उसको scale करना बहुत ज़्यादा easy हो जाता है आपके लिए उसकी बाद में हमारे पास में question number 3 आया है something toy shop नाम के किसी store वाले स है वो पूछ रहे है कि ad fatigue का perfect solution क्या है तो basically ad fatigue मतलब क्या होते है अब आपको पता नहीं होगा तो basically ऐसा होता है ad fatigue का meaning कि आपकी एक ही ad है जो viewers को जिरेंको ads दिख रही है उनको 2 या 3 या 4 या 5 बार उनको फिर से वही वह अपनी ad दिख रही है तो उस case को ad fatigue बोला जाता है और मिनीमम से मिनीमम एक मेना या देड मेना तो लगता ही लगता है कि आपका ad fatigue हो जाया मतलब कोई एक क्रियेटिव आपकी marketing market के अंदर चल रही है और अभी उसको एक देड मेना या उससे भी जाधा time हो गया उसके बाद में वह अलग क्रियेटिव आपके लिए sales नना बंद कर हो गयते है उसके बाद में हमारा वह एड चलना ही बने है मतलब उसमें literally sales ही नहीं आ रहे थे जो हमारा CPP हमको 1.5 डॉलर पे चाहिए था वह अभी 3.5 डॉलर सा उसके भी आगे जा मतलब मैं डॉलर में इसलिए बात कर रहा हूं कि जो हमको 1.5 डॉलर में हमको CPP चाहिए थ वह हमको अभी जो जही रहा था वह creative उसले एक जड़ मैने से वह अभी चले गया था सिधा 3.5 डॉलर की उपकर और हमने उसको 3 days तक चलने दिया average चलने दिया सब कुछ करके देख लिया चल ही नहीं रहा था उसके बाद में मैंने क्या किया मैंने उस product को मंगवाया मेरे पा तो मैं उसके creative बहुत अच्छे शूट किया और फिर आपको खुद के प्रोड़क का खुद का शूट करो या करो खुद से और उसको अच्छे एडिटिंग करके फिर से market के अंदर आपके best working interest जो उनके साथ में उनको उतारो आपके नए उतारो तो वह बहुत जदा अच्छ वक करते हैं और वापस से हमारा जो भी एड जो हमारा cost per result है वो 1.5 से टू रदर तक आ चुका है यह मेरे साथ हुआ है इसलिए मैं आपको बता हो यह recently मेरे साथ में हुआ है ठीक है उसके बाद में गई हमारा fourth number का question आया है विकाश सहीनी से जो कि कहते है एड स्केलिंग होता है आप ABO गर से लगाते हो आप तो ABO में आप minimum 500-500-500 का हरे एड से बजट देते हो आप CBO लगा रहे हो तो शायद 1500-2000 तक का बजट देते हो तो सिंपल है आप जब scaling करने जा रहे हो चाहे जितने भी दिन बाद हो तो पहले चीज़ तो जब आप अभी लेट से अगर स से करो जिसे आप 10-20% से बजट से जब उनको इंक्रीज करने को scaling में कैसा होता है हमेशा तजहान में रखना तो आप 600 करोंगे फिर 600-720 और फिर ऐसा ऐसा करके बहुत टाइम लग जाता है वो पास शुरू करने में तो जब आपका प्रोड़क्त 3-4 दिन से अच्छा चल रहा है तो अभी जब आप उसके नए एकसे लगा रहे हो नए campaign लगा रहे हो तो उसको starting ही थोड़ा सा जाधा जिससे आप जब उनको 20-10% से इंफिस करोंगे तो जल्दी जल्दी प्रोड़क्त स्केल हो जाएंगा और scaling में एक ही होता है कि आपको multiple interest test करने पड़ते है और आपके नए-nay creative market में अंदर डालने पड़ते है तब इदर जाकर आपका प्रोड़क्त अच्छे से स्केल होता है ठीक है विकाश उसके बाद में fifth number question हमारा है e-mart next नाम कोई है तो वह बोल रहा है कि ads में 48 hours plus review में चले जाता है ठीक है तो yes अभी यह बोल रहा है कि हमारा ads चले जाता है यह जो issue है यह recently face किया गया था मेरे खायल से कुछ around 20-25 दिन सवरी उससे पहले की बात हो मेरे खायल से एक मैन हो गया इस चीज़ को बीच में कुछ 10-15 डेस का ऐसा period था कि बहुत गंदी तरीके से ads review में जा रहा था इनकेस आपके साथ में ऐसा हो रहा है तो दो-तिन चीज़ में आपको बता देता हो एक तो जो ads आपका review में उसको आप duplicate कर दो औरीजनल वाले को बंद कर दो चांसे से कि वह नए वाला आपका वापस से चलने लग जाए उसके बाद में एक और दहन में रखना कि आपका जो ads के अंदर use करो अगर से आपने इतना भी properly follow कर लिया ना तो आपके ads में नहीं जाएंगी यह मैं आपको guarantee देता हूँ अगर से फिर भी चले गया तो फिर मैंने आपको बता है उसको duplicate कर तो duplicate वाले के chances बढ़ जाते है उसके बाद में six number question हमको आया है भासकर से और वो कह रहे जाते है जब आप placement के अंदर जो आपका advantage placement होता है और एक manual होता है तो manual के अंदर अगर से आप सिरिफ stories और एक section होता है जिसके अंदर पाच placements आपके select हो जाते है अगर से सिरिफ आप वही select करते हो तो फिर आपको ads level के उपर आपकी vertical वाली creative लाल में बढ़ते है तो इससे results बहुत अच्छे आते है यह first चीज़ इसमें मैं आपको suggestions देना चाहूंगा पहली चीज़ तो कि अगर से आपको product के उपर बहुत जादा भरोसा है ठीक है और product ऐसा है जो Instagram kind of product है Instagram kind of product मतलब जिसे देखो कुछ-कुछ product होते है जो Instagram के उपर sale नहीं हो सकते वह Facebook के उपर sale होत कि यह product Instagram पर जादा सकते है Instagram पर इसकी बहुत जादा audience available है जो इस product को purchase करेंगे तो उस case में आपको recommend करूँगा कि आप उसका specific एक vertical वाला version ready करवाए और उसको जो है आप stories और reels वाले placement में चलाए उसके अंदर भी एक चीज़ में आपको और suggestion देना कि उसका जो dimension है 10801920 तो जो Instagram के अंदर training चलता है राइट वो जो trending वाला music है वो आपको आपकी उस creative के अंदर use करना है उससे results आपके बहुत जादा boost up होते है तो of course जिस product के आपको बहुत जादा भरोसा है और जिसका audience बहुत जादा Instagram के उपर है उस product के उपर आप सिरिव only vertical वाला जो आपका creative होता ह है वो आप जरूदेश कर सकते है और वो सच में अच्छा results देता भी है उसकी बाद में हमारे पास question है question number seven जो की है SHHSK 737 से what to do if the CPC is high and CTR is low I keep changing the ads but same results on all ads first of all मैं यह बहुत एक mistake देखता हूँ बहुत से dropshippers में यार आप इतना यह CPC और यह क्या लिखा है CTR और इस पर धानी क्यों देरो मेरे को समझ नहीं आ रहा है ठीक है अगर से आपका CPP जो cost per purchase है जो आपको कम चाहिए main motive का है हमारा कि हमको CPP कम चाहिए हमको ROAS अच्छा च वो तगड़ा है जिस बंदे के पास में भाई एक एक प्रोड़क के उपपर 10-10, 20-20, 30-30, 1000 स्पेंड करने की ताकत है अगर से प्रोड़क जीरो रिजल्स भी देता है वो बंदे के लिए ठीक है कि वो बंदा CPC, CTM और CTR वेगरा देख रहा है बट अपने पास budget ही नहीं ह अगर से आप एक ही प्रोड़क के उपर 2-3,000 या 4,000 स्पेंड नहीं कर सकते हो तो उस case में तो मैं एक ही चीज़ रिकमेंट करता हूँ कि सीधा सीधा देखो कि first day में वो result का दे रहा है मेरे अभी तक के पिछले November month से लेकर तो अभी तक जो May month चल रहा है यहां तक मेरे तक पर रोयास दे रहा है उसको मैं continue लग रहा हूँ उसके नीचे अगर से दे रहा है तो अगर से उस पर बहुत ज़्यादा परोस है तो second day पर उसको एक time देता हूँ नहीं नहीं इंट्रेस उसमें टेस करता हूँ लेकिन अगर से second day पर उसने वक्त नहीं क्या है तो बन खतम प्रोड़क को मैं चलाओंगा नहीं ड्रॉप शीपिंग में यही करना है किसी प्रोड़क से अपने को लगाओ नहीं लगाना है किसी अपने को दिल नहीं लगाना है तूरू लव नहीं करना है किसी प्रोड़क के साथ में कि भाई नहीं यह प्रोड़क तो मेरे हिसाब से अच्छा चलना है चाहिए तो मैं इस पर बहुत पैसा खरच करूँगा, फिर बहुत ज़्यादा डीप में CPC, CPM, अरे भाई तुम dropshipping में हो, dropshipping में सीधा काम है, multiple product टेस्ट करो, जितने फटा-फट टेस्ट करो, आपको जल्दी सी जल्दी आपका winner मिल जाएगा और उस winner को एक कोई ना कोई नीज होती है, उसके अंदर कोई प्रोडक्ट होता है और उसी product को सेल करना पड़ता है, जब यह case है, अफ़ोर उस case के अंदर आपको CPM, CPC और वो सब चीज़े आपको देखना है, but dropshipping में नहीं देखना है, dropshipping में come on, just आप multiple product test करो, जो winner निकलता है उसक नहीं दे रहा है, उसको बाद में और आगे test की मत करो, तो इसके बाद में हमारा last question आया है, जो कि कहते है, can you make one beginning video on how to set up Facebook ads account in 2023, please, so last question है, so एसे के लिए देखो, जो आपके Facebook ads accounts होते है, उसमें कैसा होता है, कि आपके पास कम से कम 3 profiles होनी चाहिए Facebook की, आपके एक ही device के अंद ठीक है, so एक जो profile रहेंगी, वो रहेंगी owner, ownership of business manager, ad account, page, pixel and everything, जो भी आपके Facebook के assets है, उसका वो जो profile number 1 हो owner रहेंगी, ठीक है, अभी आपको क्या करना है, एक second profile भी आपके पास में रहेंगी, तो ये first owner क्या करेंगा, second profile को admin assets देखी रहेंगा, इन सारे Facebook assets के, ठीक है, जिससे अगर से हमारा owner का भी future में, owner के level पे, मतलब personal ad account, अगर से owner का restrict हो जाता है, जिस वज़े से वो कुछ changes नहीं कर सकता है, assets के अंदर, तो हमारा second admin है, वो उसमें अभी भी available है, और वो multiple changes कर सकता है, अपने assets के अंदर, अभी इसके अलावा, ये दो profiles के अलावा, owner और admin के इसमें कैसा scene होता है, इसमें आप सारे assets के employee assets देखे रखते हो, अभी जो भी आपको ads manage करना है, नया campaign create करना है, पिक्सल से अगरा है, इदरोगों सब connect करना है, नया page add करना है, वो जो भी चीज़ें आपको करनी हो, आप अभी employee assets से करोंगे, जो भी ads management का आपका काम है, वो स सारा का सारा काम जो है, आपके employee वाली profile से होगा, इस case में हमें फाइडा ऐसा रहता है, employee profile को वैसी facebook जाता भाव देता नहीं है, तो इनके सगर से employee profile ban भी हो जाती है, उस business manager वाले environment के अंदर, तो फिर भी admin को कोई भी धक्का लगता नहीं है, और owner को भी कोई धक्का लगता न तो यह चीज़े करके आपका जो facebook ad का setup है, वह आप बहुत अच्छे से चला सकते हैं और आपके लिए बहुत ज़्यादा security भी रहता है, इसमें भी एक चीज़ बताना चाहिए हूँ कि अगर से आप agency ad accounts यूज करते हो, तो उसके उपर भी आपको थोड़ा सा focus करना चाहिए बाकी अगर से आपको यह सब नहीं पता कि ऐसे कैसे setup करने आपके just एक device के उपर कैसे multiple 10, 20, 50, 100 जितने आपका ad account setup करने, agency ad account बिगर लेना, यह अगर से आपको setup करना नहीं पता, agency ad account बिगर चाहिए, तो सब चीज़ों के उपर मैंने club करके already आप लोगों के लिए facebook band solution नाम से course बनाया हुआ है, मैं उसके link नीचे description दे रहा हूँ, आप उसके अंदर जरूर इंड्रॉल कर सकते हो, बाकी guys इस वीडियो में से भी इतना ही, अगर से आपको वीडियो पसंद आया तो आप मुझे like जरूर कर देना इस वीडियो को, बाकी आप मुझे comment session में बताना कि आप आप में एंस्साग्राम तो फॉलो करके नहीं रखा है, तो वहाँ पर जरूर फॉलो करके रखना है, ऐसे type के updates के लिए, उसके अलाव अगर से आपको e-commerce, dropshipping और facebook ads के content में इंटरेस हैं तो मुझे subscribe करना ना भगना, इस वीडियो को बेसे इतना ही, मिलता हूँ, मैं आपक प्रोड़ विलियू운 मुझे हाई तो कि करने चे नान ही पर जुलो करके नापको